देखे बात चल रही थी साइनोनिम की और ये वीडियो नमबर 21 है ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं आज की इस वीडियो को यहाँ पे आपको कुछ इंपोर्टेंट साइनोनिम देखने को मिलेंगे जो की आपके एक्जाम के एकॉर्डिंग बनाए गये हैं यहाँ पे question number first है आप खुद से भी इसका कोसिस करिएगा कि इसमें कौन सा आपसन सही है साइनोनिम का मतलब same word ठीक है या मिलता जूलता चलिए यहाँ पे first question आप देख सकते हैं आपकी screen के सामने है hierarchy hierarchy का मतलब होता है पद क्रम या कि फिर अनुक्रम कह सकते हैं तो आपसन आपकी सामने है yes definitely आपसन number C यहाँ पे सही हो जाएगा यानि की gradation ठीक है इसका मतलब भी होता है पद क्रम या कि फिर अनुक्रम next यानि की second number का question है वो कह रहा है कि arcane arcane का मतलब होता है रहस्य arcane का मतलब रहस्य या कि फिर भेद कह सकते हैं option क्या सही हो सकता है बिलकुल सही आप देख सकते हैं option number C में mystery सब्द लिखा हुआ है इसको पूरा पढ़ेंगे तो mysterious होगा इसका मतलब भी आपको पता है यह रहस्य mystery वाली movie होती है यानि की रहस्य वाली movie होती है सिंप्ली आपको पता होगा question number तीसरे पर बढ़ते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर है temporary temporary का मतलब होता है कि निर अर्थक चीज़े ठीक है यानि कि जिसका कोई उपयोग नहों निर अर्थक बेकार की चीज़े तो option आपके सामने है यदि आप सोच रहे है option number D तो बिल्कुल सही चुकि यहाँ पर worthless लिखा हुआ है तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं worthless finery इसका मतलब होगा finery का मतलब की निर अर्थक चीज़े या कि फिर बेर्थकी चीज़े next question number 4 आप देख सकते हैं आपकी screen के सामने है stillify का मतलब होता है मूर्ख बनाना किसी को बेवकूफ बनाना option आपके सामने है be fool का मतलब होता है किसी को मूर्ख बनाना या कि फिर मूर्ख या बेवकूफ बनाना next word देखिए ये जो word है ये काफी important word है चुकि ये कई बार exam में आ चुका है bellicose bellicose का मतलब होता है लड़ाकू या कि फिर जगडालू option आपके सामने है option number यहाँ पे कौन सा सही होगा बेलकुल सही यदि आप C के बारे में सोच रहे हैं तो बेलकुल सही सोच रहे है warlike का मतलब होता है लड़ाकू या कि फिर जगडालू next question question number six आपके screen के सामने यहाँ पे देख सकते हैं कह रहा है कि secular secular का मतलब होता है धर्म निर्पेक्च हम कह सकते हैं यहाँ तो क्या हो जाएगा option number B यानि कि temporal temporal का मतलब होता है धर्म निर्पेक्च next word की तरह बढ़ेंगे अगला है सेवंत नंबर का आप देख सकते हैं इसमें कह रहा है invegal invegal का मतलब होता है जूट बोलना या कि फिर चापुलूसी करना तो option आपके सामने है option number A बिलकुल सही हो जाएगा casual का मतलब भी होता है जूट बोलना या कि फिर चापुलूसी करना यह देखिए जो revision चल रहा है यह काफी important है और इसका आपको love examination में मिलेगा question number 8 की तरह बढ़ेंगे देखिए 8 नमर में कह रहा है paradigm paradigm का मतलब होता है स्वरूप धाचा या कि फिर pattern तो option आपके सामने है क्या होगा बिलकुल सही D is the right answer here इसका मतलब pattern यह आपे simply दे दिया है option number D next question की तरह बढ़ेंगे 9th number का question देखिए आपके screen के सामने है यह कह रहा है inscrutable inscrutable का मतलब होता है रहस्यमई ठीक है रहस्यमई चीजे तो क्या हो जाएगा options आपके सामने हैं यह आप सोच रहे है option number B तो बिलकुल सही सोच रहे है enigmatic enigmatic का भी मतलब होता है रहस्यमई next और last question of the day कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या होगा दस्वा में torpid सब्द दिया हुए देखिए चुकि यह भी सब्द कई बार पूछा जा चुका है torpid का मतलब होता है बे-मन यानि कि उदास बीना मन का उदास टाइप का तो क्या हो जाएगा बिलकुल सही डल डल का भी मतलब होता है उदास बे-मन तो यह रहे आज के कार help करते रहेंगे समय समय पे motivate करते रहेंगे समय समय पे आपके जरूरी की वीडियो देते रहेंगे practice कराते रहेंगे हर कदम पर आपके साथ होंगे आप से जुडे होंगे तो इसके लिए आप चैनल को subscribe करके और notification बिल जरूर आन कर दीजिएगा और यदि आपको बहुत ह अच्छा लगा तो इसको अपने दोस्तों में सेर कर सकते हैं मिलेंगे नेक्स्ट यूडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर